जेहीं दोस्तो दोस्तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इंडो तिबत बोर्डर पुलिस वोर्स बड़ती 2020 के बारे में जो कि रिसेंटली जारी की गई है और ये बड़ती आपकी कौंश्टवल जीडी के पदोपर निकाली है जिसमें की मेल एंड फीमेल दोनों क आवेदन कर सकते हैं तो आप इस वीडियो को देखते रहिए मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं दोस्तों यहाँ पर मैं आपको अभी जानकारी देने वाला हूँ यह मैं आपको जो इंप्लेमेंट न्यूज पेपर जारी हुआ है चार जुलाई से दस जुलाई के बीच का तो इसी के अंदर इस बर्सकी घोस्ना की गई है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो आपको यहाँ पर साइड में देखने को मिल पा रहा है इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस फोर्स यानि के ITBP बर्ती Recruitment of Meritorious Sports Person to the Post of Constable General Duty अंडर Sports Quota 2020 in ITBP बेसिकली यह बर्ती Sports Quota के अंतरगत निकाली गई है जिसमें की Meritorious Sports Person यानि के मेधावी खिलाडी ही केंडेट आविधन कर पाएंगे तो यहाँ पर जो आपकी Total Vacancy निकाली है 51 है और Post का नाम आपका Constable GDA है जिसमें की अलग-अलग डिसिप्लीन के लिए बर्ती निकाली है इस बर्ती पर आपको जो सालरी दी जाएगी वो आपकी 21,700 रुपेस लेकर 79,100 रुपेस दी जाएगी इसके अलाबा जो आपके डिसिप्लीन है आप देख लीजिए बोकसिंग जिसमें की male female दोनो candidate आविदन कर सकते है रेसलिंग में सिर्फ female candidate आविदन कर पाएगी और कबड़ी में male candidate आविदन कर सकते है female नहीं और यहाँ पर Volleyball में आपके male female male candidate आविदन कर पाएगे sports shooting में male female दोनो और ice hockey में सिर्फ male candidate आविदन कर पाएगे अब यहाँ पर थोड़ा सा आपको नीचे आ करके इसकी जो application fees हो जानने को मिल जाएगी यहाँ पर सोर पे application fees रखी गई है male candidate के लिए जो की बिलोंग करते है you are यानिके unreserved category से या फिर other backward class यानिके OBC category से इसके अलावा जो female candidate और जो CST candidate है इनके लिए कोई भी application fees नहीं है अब यहाँ पर जो आपको इसमें आविदन करना है वो आपको online महाद्यम के महाद्यम से जम्हा करना होगा यानिके offline way में आप इस firm को नहीं भर पाऊगे और जो आपके firm start के जाएंगे फिलफ होने वो आपके 13 जुलाई 2020 रात 12 बज़े से start हो जाएंगे और आप लोग 26 अगस 2020 रात 12 बज़े तक ही आविदन कर पाऊगे इसमें आपको especially बताया कि these vacancies are not open for physically challenged person और ex-service man यानि कि ex-service man और physically challenged person इसमें आविदन नहीं कर पाएंगे अगर qualification की बात करें तो इसमें दस्वी पास candidate आविदन कर पाएंगे आपको इन्होंने बोला है कि इस बरती का detailed out payment form fill up की date से पहले recruitment.itbp police.nic.in website के उपडेट कर दे जाएगा आप यहाँ पर यह website देख पा रहे हो अभी इसके उपडेट नहीं किया है क्योंकि यह बरती आज ही employment news paper के अंदर प्रकासित की गई है जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर दिखा यह employment news ही है आप यहाँ पर और भी बरती के बारे में देख सकते हैं बट मैं अभी आपको especially इस बरती के बारे में update दे रहा हूँ जिसमें कि All India से candidate आविधन कर पाएंगे इसमें fresh candidate आविधन नहीं कर सकते आपका meritorious sports person होना जरूरी है इसमें आविधन करने के लिए और यहाँ पर आपका जो discipline आपको दिये जा रहे है इसका मतलब यह कि आपने इन discipline में state level national level या international level के उपर खेला हो तभी आप इसमें पूरी तरिके से eligible होपा होगे आविधन करने के लिए detailed जानकर यह आपको यहाँ पर जैसे official notification अपडेट होगा fully उससे दी जाएगी और साती जैसे ही आपका apply link activate होगा आपको from fluff की वीडियो भी मिल जाएगी अगर आप इस वर्ति में आविधन करने के लिए eligible हो तो आप इस वीडियो को like करे share करे and इस channel को subscribe करके bell icon को on कर ले ताकि आपको आगे आने वाली सभी वीडियो के अपडेट IT भी भी भरती से related मिलते रहे